हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का Volcano IAS के daily current affairs के डिस्कशन में। तो आज का जो current affairs का जो डिस्कशन है उसे हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे क्वेश्चन की। स्टूडेंट्स, क्वेश्चन ये पूछा गया है कि इनमें से कौन सा ऐसा राजा था जिसने बेसिकली एक रात, जो एक रात का जो टाइटल था, एक रात का जो टाइटल है वो अज्यूम किया था। तो बेसिकली स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है महापद्मानंदा। महापद्मानंदा जो फाउंडर थे नंद डायनेस्टी है उसके ये फाउंडर हुआ करते थे। और कहा जाता है कि महापद्मानंद के द्वारा जो नॉर्दर्न इंडिया के जितने भी क्षत्रिय डायनेस्टी हुआ करती थी उन सबको इन्होंने डिफीट किया था, उन सबको इनके द्वारा हराया गया था। इस वजह से इनको यहाँ पे टाइटल दिया जाता है इकरात। इकरात का जो टाइटल है कि कम्प्लीटली ये सोवरिन थे, इनके ऊपर किसी की भी अथॉरिटी नहीं हुआ करती थी नॉर्दर्न इंडिया में। अगर हम स्टूडेंट्स बात करें अजातशत्रु की, तो अजातशत्रु के इमीडिएट सक्सेसर के रूप से जाना जाता है उडयन को। उडयन जिन्होंने बेसिकली पाटलिपुत्र है जिसका इस्टेब्लिशमेंट किया। बाद में वो अगर हम बात करें मौर्य डायनेस्टी की कैपिटल भी बनती है पाटलिपुत्रा। बिंबिसारा भी उसी ही डायनेस्टी से बिलोंग किया करते हैं। अजातशत्रु के द्वारा यहाँ बेसिकली फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल है उसको भी यहाँ पे पैट्रोनाइज किया गया था, जिस काउंसिल को उस समय में जो चेयरमैन जो प्रेसाइड किया गया था वो किया गया था महाकश्यपा के द्वारा। तो ये काफ़ी सारी बातें हैं जो एंशिएंट हिस्ट्री से रिलेटेड हैं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा महापद्मानंदा। तो आज का जो डिस्कशन है उसे स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट्स। सबसे पहला जो टॉपिक है वो एशियन स्वाइन फ्लू से रिलेटेड है। स्टूडेंट्स, एशियन स्वाइन फ्लू के काफ़ी सारे ऐसे केसेज हैं या सिम्टम्स हैं वो अभी रिसेंटली मध्य प्रदेश के अंदर एक जगह है दमोह है, दमोह के अंदर ये ऑब्जर्व किए गए हैं कि एशियन स्वाइन फ्लू के काफ़ी सारे केसेज वहाँ के जो पिग हैं उनके अंदर में। अगर हम एशियन स्वाइन फ्लू की अगर हम बात करें तो स्टूडेंट्स ये एशियन स्वाइन फ्लू है, ये एंडेमिक है सब सहारा अफ्रीका के अंदर। स्टूडेंट्स आपको पता होगा पिछले पंद्रह बीस साल के अंदर में काफ़ी सारी ऐसी डिजीज़ हैं जिनका आउटब्रेक का अगर हम स्थान की बात करें तो वो आपको अफ्रीका देखने को मिलेगा। उसके बिहाइंड में काफ़ी सारे ऐसे रीजन हैं कि वहाँ पे वेट इक्वेटोरियल क्लाइमेटिक कंडीशन का प्रेजेंट होना, जिसके अंदर ह्यूमिडिटी काफ़ी ज़्यादा होती है, जो बैक्टीरिया जो इंसेक्ट्स हैं उनका जो वहाँ पे जो डेवलपमेंट है वो होने के जो चांसेज हैं वो काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो ये भी कुछ रीजन है इसकी वजह से जो आपको काफ़ी सारी ऐसी जो डिजीज़ हैं उनका जो आउटब्रेक का जो स्थान है या जो एंडेमिक है वो आपको अफ्रीका से देखने को मिलेंगी।
तो स्टूडेंट्स, एशियन स्वाइन फ्लू ये बेसिकली जो सब सहारा अफ्रीका का एक रीजन है वहाँ पे ये एंडेमिक पाया जाता है। ये उसके साथ ये काफ़ी सारे ऐसे जो रीजन है वर्ल्ड के वहाँ पे ये स्प्रेड हुआ है प्रेजेंट समय में, जिसके अंदर एशिया का रीजन है, यूरोप का रीजन है। स्टूडेंट्स, ये हाईली कंटेजियस वायरल डिजीज है जो डोमेस्टिक और जो वाइल्ड पिग है उनके अंदर पाई जाती है और इसके अंदर जो मोर्टेलिटी जो रेट है वो आपको हंड्रेड परसेंट देखने को मिलती है कि जिन पिग के अंदर ये होती है उसके जो डेथ है वो हंड्रेड परसेंट यहाँ पे श्योर है। अभी तक अगर हम बात करें, ये अभी जो ह्यूमन बीइंग है उनको ये अफेक्ट करती है। इसके जो केसेज हैं वो अभी तक ऑब्जर्व नहीं हुए हैं, अभी तक नहीं माना जाता है कि ये ह्यूमन बीइंग को इनके ऊपर कोई इफेक्ट होता हो। इसके अलावा स्टूडेंट्स, अगर हम इसके क्योर की बात करें, एशियन स्वाइन फ्लू के अगर हम क्योर की बात करें तो कोई भी यहाँ पे जो दवाई है या जो क्योर है वो अप्रूवल नहीं है, यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। कोई भी वैक्सीन का अप्रूवल नहीं किया गया है। बेसिकली जहाँ भी एनिमल्स के अंदर ये स्प्रेड होती है उन बेसिकली पिग्स को यहाँ पे स्लोटिंग कर दी जाती है, उनका जो कलिंग है वो कर दिया जाता है। अगर हम बात करें एशियन स्वाइन फीवर की या स्वाइन फ्लू की, ये यहाँ पे डायरेक्टली स्प्रेड होता है। अगर डायरेक्ट कांटेक्ट होता है पिग का किसी भी बोली जो पिग की जो बॉडी का जो फ्लूइड है उसके साथ में डायरेक्ट कांटेक्ट होता है तो उससे ये डायरेक्टली यहाँ पे डायरेक्टली जो इन्फेक्शन है वो यहाँ पे स्प्रेड होता है एशियन स्वाइन फ्लू का। तो स्टूडेंट्स, एशियन स्वाइन फ्लू का जो केसेज हैं वो अभी रिसेंटली जो सिम्टम्स हैं वो ऑब्जर्व किए गए हैं दमोह नाम की जो जगह है मध्य प्रदेश के अंदर वहाँ पे। तो ये बेसिकली ऐसी एक बीमारी है जिसका कोई भी यहाँ पे जो क्योर है वो अवेलेबल नहीं है, कोई भी वैक्सीन नहीं है। इसमें डायरेक्ट जो कलिंग है वो की जाती है, डायरेक्ट उनको मार दिया जाता है जिनके जिन पिग्स के अंदर में ये ऑब्जर्व की जाती है। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें नेक्स्ट टॉपिक की, नेक्स्ट टॉपिक है नेशनल हेल्थ अथॉरिटी के बारे में। नेशनल हेल्थ अथॉरिटी के बारे में आपने सुना होगा, 2018 से इसको पहले नेशनल हेल्थ, अगर हम बात करें नेशनल हेल्थ एजेंसी के नाम से जाना जाता था। नेशनल हेल्थ एजेंसी को कम्प्लीटली ऑटोनॉमी देने के लिए इसको नेशनल हेल्थ अथॉरिटी के रूप में डिक्लेयर किया गया। स्टूडेंट्स, ये वो ही अथॉरिटी है जो आयुष्मान भारत, जो हमारा आयुष्मान भारत है उसका यहाँ पे बेसिकली प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना को यहाँ पे ग्रास रूट लेवल पे जो एग्जिस्टेंस कराने के लिए या इम्प्लीमेंट कराने के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती है हमारी नेशनल हेल्थ अथॉरिटी।
स्टूडेंट 2017 के समय में इंडिया में एक नेशनल हेल्थ पॉलिसी आई थी, नेशनल हेल्थ पॉलिसी 2017। तो 2017 में जो हमारी नेशनल हेल्थ पॉलिसी आई उसके द्वारा काफ़ी सारे ऐसे रिफॉर्म लिए गए हमारे हेल्थ सेक्टर से रिलेटेड। उसी नेशनल हेल्थ पॉलिसी के काफ़ी सारे ऐसे डायरेक्टिव या अगर हम बात करें गाइडलाइन थी, जिसके अंदर एक गाइडलाइन ये भी थी कि हमको जो जीडीपी है उसका काफ़ी अच्छा जो परसेंटेज जो है, जिसमें ढाई परसेंट बताया गया था कि 2.5% जो मनी है जीडीपी का वो हमको कंट्रीब्यूट करना है किसके अंदर में, हेल्थ सेक्टर के अंदर, जिससे हम हेल्थ सेक्टर को यहाँ पे रिवाइवल कर सकें। तो स्टूडेंट्स आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना उसी नेशनल हेल्थ पॉलिसी का एक आउटकम है, जिसके अंदर यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज की बात की गई है। अगर हमारे sustainable development goal goal number three की बात करें, जिसमें बताया गया है कि किसी भी व्यक्ति को हमको पीछे नहीं छोड़ना है, लीव नो वन बिहाइंड, तो उसी के इम्प्लीमेंटेशन में हमको देखने को मिलता है कि प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना आयुष्मान भारत के through health and wellness centres का क्रिएशन किया गया। हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर हैं, जन आरोग्य केंद्र हैं, उनको यहाँ पे डेवलप किया गया। बेसिकली स्टूडेंट्स अगर हम प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना की बात करें तो ये सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस के ऊपर इसका जो डाटा है वो निकाला जाता है, उसी के ऊपर बेनिफिशरीज को आइडेंटिफाई किया जाता है। यहाँ पे ये नॉर्मल स्टेट्स के अंदर इसका जो फंडिंग का जो रेशियो है सिक्सटी फोर्टी आपको देखने को मिलेगा। यूटीज के अंदर हंड्रेड परसेंट सेंटर के द्वारा पैसा दिया जाता है और कुछ हमारे ऐसे एरियाज हैं जिसमें हिमालयन स्टेट हैं या जो गाडगिल फार्मूला के थ्रू स्पेशल स्टेटस जिनको प्रोवाइड किया गया है, वहाँ पे नाइन्टी टेन का आपको रेशियो है वो देखने को मिलेगा। स्टूडेंट्स इसके अंदर जो प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स हैं उनको हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स के अंदर कन्वर्ट किया गया है। फाइव लाख पर फैमिली यहाँ पे हेल्थ कवरेज प्रोवाइड किया जाएगा सेकेंडरी और टर्सरी केयर के लिए। इसी नेशनल हेल्थ अथॉरिटी के द्वारा आयुष्मान भारत का जो डिजिटल मिशन है, डिजिटल हेल्थ मिशन भी यहाँ पे इम्प्लीमेंट किया गया है, जिसके अंदर बेसिकली जो हेल्थ आईडी है वो हर एक पर्सन को अपनी एक हेल्थ आईडी प्रोवाइड की जाएगी और जिससे डिजिटलाइजेशन किया जाए हेल्थ सिस्टम को। अभी प्रेजेंट समय में ये न्यूज़ के अंदर में क्यों है national health authority? National health authority के द्वारा यहाँ पे डिसीजन लिया गया है कि जितनी भी यहाँ पे हमारी हॉस्पिटल हैं हमारी कंट्री में, जो प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना और आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना को बेसिकली इम्प्लीमेंट करती हैं, उनका यहाँ पे एक सर्वे कंडक्ट किया जाएगा और वहाँ पे उनको रैंकिंग प्रोवाइड की जाएगी कि कौन सी हॉस्पिटल की जो रैंकिंग है वो अच्छी है और कौन सी हॉस्पिटल के अंदर बेसिकली जो वर्क सिस्टम है वो काफ़ी सही है। उसके कुछ पैरामीटर भी हैं। हम नेशनल हेल्थ अथॉरिटी के बारे में सबसे पहले देखते हैं। नेशनल हेल्थ अथॉरिटी जो प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना को यहाँ इम्प्लीमेंट करने की अपेक्स बॉडी है, हमारा जो डिजिटल हेल्थ मिशन है उसके लिए भी ये वही बॉडी है जिसके द्वारा इसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा।
अगर हम नेशनल हेल्थ अथॉरिटी की अगर हम बात करें, नेशनल हेल्थ एजेंसी का ये सक्सेसर के रूप में यहाँ पे वर्क करती है। नेशनल हेल्थ एजेंसी जो बेसिकली जिसको कम्प्लीटली ऑटोनॉमी नहीं थी, तो कम्प्लीटली ऑटोनॉमी देने के लिए नेशनल हेल्थ अथॉरिटी है उसका क्रिएशन किया गया। यहाँ पे बेसिकली ये एक अटैच ऑफिस के रूप में वर्क करती है ministry of health and family welfare के रूप में, और जिसके द्वारा यहाँ पे हमारा जो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर होते हैं जो इस कमेटी को हेड करते हैं, जो सेक्रेटरी रैंक के एक ऑफिसर होते हैं जो इस अथॉरिटी को हेड करते हैं और इसका वर्किंग सिस्टम को कंप्लीट अच्छे वे में इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करते हैं। अगर हम बात करें स्टूडेंट्स, जिन पैरामीटर्स की बात की गई है जिनके ऊपर में हमारी जो हॉस्पिटल हैं जिनके अंदर आयुष्मान भारत जन आरोग्य योजना को यहाँ पे परफॉर्मेंस को यहाँ पे इवेल्युएट किया जाएगा या मेजर किया जाएगा, तो पांच ऐसे इंडिकेटर यहाँ पे देखने को मिलते हैं। बेनिफिशरीज का सेटिस्फेक्शन, कि जो पेशेंट्स हैं उनको यहाँ पे सर्विस सेटिस्फाइड मिल रही है या नहीं मिल रही है, तो उसके ऊपर मेजर किया जाएगा। हॉस्पिटल का बेसिकली जो रीडमिशन जो रेट है उसको यहाँ पे चेक किया जाएगा। आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर का कितना एक्सटेंड हुआ है, कितना वहाँ पे आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर देखने को मिलता है, इस पे मेजर किया जाएगा। कंफर्म ग्रीवियंस को देखा जाएगा और यहाँ पे पेशेंट्स का जो health related quality of life है उसका इम्प्रूवमेंट कितना हुआ है, उन सब ये ऐसे पांच पैरामीटर हैं जिनके ऊपर में यहाँ पे हॉस्पिटल्स की जो रैंकिंग है वो की जाएगी, जो प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना आयुष्मान भारत से रिलेटेड हैं। स्टूडेंट्स, हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है विलेज डिफेंस कमेटी के बारे में। अभी रिसेंटली जम्मू एंड कश्मीर के कुछ ऐसे एरियाज हैं जहां पे सिविलियंस की डेथ हुई है, तो वहां की जो सिविलियन कम्युनिटी है उसके द्वारा डिमांड की गई कि हमको विलेज डिफेंस कमेटी है उनको कॉन्स्टिट्यूट किया जाए। स्टूडेंट्स, विलेज डिफेंस कमेटी, आप जो कमेटी का ये कॉन्सेप्ट है ये नाइन्टीज़ के समय में ये कॉन्सेप्ट काफ़ी काफ़ी ज़्यादा पीक के समय में था, क्योंकि नाइन्टीज़ के समय में हमको देखने को मिलता है कि जम्मू एंड कश्मीर के अंदर जो मिलिटेंसी थी, जो इंसर्जेंसी थी, वो अपने पीक पर हुआ करती थी। फिर उसी समय में 93 या 95 का जो समय है, जिस समय में कश्मीर से जो कश्मीरी पंडित हैं उनका जो माइग्रेशन स्टार्ट हुआ, उस समय से ये ये विलेज डिफेंस कमेटी का जो कॉन्सेप्ट है ये कंटिन्यू उस समय से रहता है। वहाँ पे वहाँ की जो कम्युनिटी है उनके द्वारा डिमांड की जाती है कि हमारे विलेज के एरिया में विलेज डिफेंस कमेटी है उसका कॉन्स्टिट्यूट किया जाए। बेसिकली विलेज डिफेंस कमेटी किस तरीके से हेल्प करती है, तो 1990 के समय में ये एक मल्टीप्लायर, फोर्स मल्टीप्लायर के रूप में वर्क करती थी, जिससे मिलिटेंट्स का जो अटैक है उसको ये रोका जा सके। डोडा डिस्ट्रिक्ट हुआ करता था उस समय में, डो किश्तवाड़ है, डोडा है, रामबन डिस्ट्रिक्ट जो हुआ करते थे, वहाँ पे ये विलेज डिफेंस कमेटी है जहाँ पे इंसर्जेंसी काफ़ी ज़्यादा पीक पर थी, तो वहाँ पे ये वर्क किया करती थी। इसके अंदर बेसिकली जो सिविलियन पर्सन है, विलेज के जो पर्सन हैं, उनको यहाँ पे एन्यूमिनेशन है वो प्रोवाइड किया जाता था, उनको जो गन है वो प्रोवाइड की जाती थी, वेपन उनको दिया जाता था, उनको ट्रेनिंग दी जाती थी कि कभी अगर मिलिटेंट अटैक होता है यहाँ पे तो आप उस अटैक को यहाँ पे डील कर सको। स्टूडेंट्स, इसी के अंदर एक विलेज डिफेंस गार्ड नाम का भी एक कॉन्सेप्ट है, विलेज डिफेंस गार्ड, और ये है विलेज डिफेंस कमेटी, ये है विलेज डिफेंस कमेटी। तो विलेज डिफेंस गार्ड और विलेज डिफेंस कमेटी है, इनको बेसिकली जो मनी है, जो पैसा है वो भी दिया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा। विलेज डिफेंस गार्ड को जो पैसा दिया जाता है वो बेसिकली यहाँ पे 1500 के आसपास दिया जाता है, और ये सभी लोग यहाँ पे जो एसएसपी होता है या जो एसपी होता है डिस्ट्रिक्ट का, उनके अंडर में ये लोग वर्क करते हैं, जिससे मिलिटेंसी को वहाँ पे रोका जा सके। अभी प्रेजेंटली जो वहाँ पे एलजी हैं मनोज सिन्हा, मनोज सिन्हा सर बेसिकली पहले हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट के मिनिस्टर हुआ करते थे, तो मनोज सिन्हा सर के द्वारा वहाँ पे अभी प्रेजेंटली एलजी हैं, तो उनके द्वारा वहाँ पे आ, बताया गया है कि जल्द ही विलेज डिफेंस कमेटी हैं वो ऐसे जगह जहाँ पे मिलिटेंसी अपने पीक पे है या सिविलियंस की डेथ हो सकती है, वहाँ पे विलेज डिफेंस कमेटी को अप्रूव किया जाएगा। स्टूडेंट्स, ऐसे जो क्वेश्चन हैं यूपीएससी के जीएस थ्री के मेंस में आपको देखने को मिलते हैं। दो साल पहले यूपीएससी ने अपने जो मेंस के अंदर में क्वेश्चन पूछा था ऑन ग्राउंड वर्कर के ऊपर में। ऑन ग्राउंड वर्कर भी बेसिकली वो ही होते हैं जो मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन को इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं अपने ग्रास रूट लेवल पे या विलेज के लेवल पे। तो ग्रास रूट लेवल पे जो मिलिटेंसी के लिए जो वर्क करते हैं उनको ऑन ग्राउंड वर्कर बोला जाता है। ऐसे ही विलेज डिफेंस कमेटी है जो मिलिटेंसी को यहाँ पे काउंटर करने के लिए इन कमेटीज़ को कॉन्स्टिट्यूट किया जाता है, इनको एन्यूमिनेशन प्रोवाइड किया जाता है। हंड्रेड राउंड तक ये फायरिंग कर सकते हैं, इसके इक्वल इनको एन्यूमिनेशन दिया जाता है, वेपन इनको प्रोवाइड किया जाता है, गन इनको दी जाती है, और ये उस डिस्ट्रिक्ट का जो एसपी होता है या एसएसपी होता है उसके अंडर में ये फंक्शन करते हैं विलेज डिफेंस कमेटी। तो इंसर्जेंसी को, मिलिटेंसी के जो अटैक हैं उनको रोकने के लिए इनको नाइन्टीज के समय में ये फॉर्मूला था, जो प्रेजेंट समय में भी इसको अप्रूवल किया गया है। 2002, मार्च 2022 के समय में हमारे यूनियन होम मिनिस्टर के द्वारा वल्नरेबल एरियाज़ के अंदर में इस जो स्कीम है विलेज डिफेंस कमेटी, इसको अप्रूवल दिया है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। तो स्टूडेंट्स, आज हमने विलेज डिफेंस कमेटी के बारे में देखा, नेशनल हेल्थ अथॉरिटी जिसके द्वारा आयुष्मान भारत मिशन के जो एनपेंडल जो हॉस्पिटल हैं उनको यहाँ पे रैंकिंग दी जाएगी, उनके पैरामीटर्स के बारे में देखा। और हमने अफ्रीकन स्वाइन फ्लू जिसका कोई भी यहाँ पे वैक्सीन या क्योर अवेलेबल नहीं है उसके बारे में हमने डिस्कस किया। तो स्टूडेंट्स, ये आज का हमारा करंट अफेयर का डिस्कशन था। आप बने रहिए हमारे साथ, हम आपको कंटिन्यू इसी तरीके से अपडेट करते रहेंगे। तो thank you students, thank you very much.